नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों आपको बता दें, लोकसभा चुनाव 2019 के लिए अब तक पांच चरणों का मतदान समाप्त हो चुका है और अगर बात करें अब तक 543 सीटों में से तो 424 सीटों पर उम्मीदवारों की किस्मत ईवीएम में कैद हो चुकी है। अब दो चरणों का मतदान जो है वो बाकी है। 12 मई को उनसठ सीटों पर, 19 मई को उनसठ सीटों पर वोटिंग होनी है, यानी 118 सीटें अब बाकी हैं। अब छठे चरण के लिए किन राज्यों में कितनी सीटों पर यहां पर चुनाव होना है, वही बात करें दिल्ली की सात सीटों पर तो दिल्ली का हाथ किसके साथ है, इसी सवाल को लेकर आगे बढ़ते हैं। और सबसे पहले बात करते हैं उत्तर पूर्व दिल्ली के लिए तो कौन यहां से जीत रहा है। देखिए हम बात करेंगे वो सात सीटों के बारे में जो काफी दिलचस्प सीटें रहने वाली हैं, क्योंकि दिल्ली हमारी देश की राजधानी है। और दिल्ली की अगर बात करें 2014 की तो यहां पर सातों के साथ जो सीटें थी वो बीजेपी ने हासिल की थी, लेकिन 2019 और 2014 में काफी अंतर देखने को मिल रहा है। जिस प्रकार से नेता और अभिनेता शामिल हुए हैं, कांग्रेस की बात करें या बीजेपी की, तो सभी पार्टियों में यहां पर अभिनेता शामिल हुए हैं। खास करके दिल्ली के कुछ खास खिलाड़ी भी इसमें इन्वॉल्व हैं। तो सात सीटों के लिए यहां पर घमासान 12 मई को होना है, लेकिन इससे पहले कौन किसके सामने कितना भारी साबित होता नजर आ रहा है ये आपको इस सर्वे में देखने को मिल जाएगा। तो बीजेपी के एक दिग्गज यहां पर नेता मनोज तिवारी, जो उनके सामने यहां पर शीला दीक्षित, ये काफी दिलचस्प सीट रहेगी, क्योंकि अगर बात करें कांग्रेस के लिए तो यहां पर शीला दीक्षित पूर्व मुख्यमंत्री रह चुकी हैं दिल्ली के लिए। भाई मनोज तिवारी की बात करें तो ये दिल्ली के अध्यक्ष हैं, बीजेपी अध्यक्ष हैं, और उनके यहां पर त्रिकोणीय मुकाबला देखने को मिल सकता है। देखिए आम आदमी पार्टी के दिलीप पांडे, ये तीन बड़े चेहरे उत्तर पूर्व दिल्ली की तरफ से यहां पर मैदान में उतरे हैं। अब इनके लिए क्या तकदीर फैसला करती है ये 12 मई को तय होगा, लेकिन इसके बाद आपको दिखाएंगे कि लोकसभा चुनाव 2019 में किसकी बन सकती सरकार। जिस तरह से मनोज तिवारी अपने यहां पर प्रचार में लगे हैं और जनता से बात कर रहे हैं और जनता का जो रिस्पांस है उससे काफी खुश हैं, और उनसे जब बात की गई तो उन्होंने यहां पर साबित किया कि एक तरफा यहां पर वो जीत हासिल करेंगे। वहीं यहां पर पूर्व मुख्यमंत्री शीला दीक्षित ये भी अपने आप को एक अच्छा कैंडिडेट मान रही हैं और कहीं ना कहीं वो भी चाह रही हैं कि 2019 में वो इस सीट को जीते। अब बात करते हैं पूर्वी दिल्ली की, तो पूर्वी दिल्ली से यहाँ पर बीजेपी के कैंडिडेट जो हैं वो गौतम गंभीर। अब गौतम गंभीर का नाम आपने सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो आपको पता है, क्योंकि ये क्रिकेटर हैं, एक क्रिकेटर होते हैं और ये बीजेपी में शामिल हो गए हैं। क्रिकेट की पिच पर तो खूब क्रिकेट खेली इन्होंने और अपना जोहर दिखाया, लेकिन अब यहाँ पर बारी है, ओपनिंग करते थे, अब पहला इनका ओपनिंग जो है वो यहाँ पर पूर्वी दिल्ली से यहाँ पर चुनाव लड़ रहे हैं। उनके सामने अरविंदर सिंह लवली हैं और यहाँ पर आम आदमी पार्टी से यहाँ पर देखिए आतिशी मलोना, ये यहाँ पर तीन बड़े दिग्गज पूर्वी दिल्ली से मैदान में उतरे हैं। यहाँ पर बात करें तो पूर्वी दिल्ली से अरविंद सिंह लवली कांग्रेस उम्मीदवार यहाँ पर पूर्वी दिल्ली से उतरे हैं मैदान में। वहीं यहाँ पर गौतम गंभीर, आपको सबको पता है इनका नाम। अब बात करते हैं नई दिल्ली की, तो नई दिल्ली से एक नया चेहरा यहाँ पर सामने आ रहा है। देखिए बीजेपी की तरफ से मीनाक्षी लेखी, भाई कांग्रेस की तरफ से अजय माकन, यहाँ पर ब्रजेश गोयल आम आदमी पार्टी की तरफ से नई दिल्ली के ये कैंडिडेट हैं। अब देखिए चांदनी चौक से बात करते हैं तो बीजेपी से हर्षवर्धन जो पहले भी यहाँ पर सांसद रह चुके हैं बीजेपी तरफ से। आपको बता दें कि सात सीटों में से पांच वो चेहरे हैं जो पुराने चेहरे हैं बीजेपी की तरफ से, दो नए चेहरों को यहाँ पर मौका दिया गया है। देखिए कांग्रेस की तरफ से जेपी अग्रवाल और आम आदमी पार्टी की तरफ से पंकज गुप्ता ये चुनावी मैदान में है। वहीं उत्तर पश्चिमी दिल्ली से बात करें तो यहाँ पर बीजेपी की तरफ से एक बड़े कैंडिडेट हैं और एक बड़ा नाम है इनका, क्योंकि ये सिंगर रहे हैं, और हंसराज हंस ये बीजेपी के कैंडिडेट हैं और गौतम गंभीर और हंसराज दो ऐसे कैंडिडेट हैं जो नए तौर पर यहां पर उतरे हैं दिल्ली के अंदर। अब यहां पर कांग्रेस की तरफ से बात करें तो राजेश लिठोरिया और यहां पर गुगन सिंह जो आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट हैं, तो बड़ा मुकाबला यहां भी देखने को मिल सकता है। देखिए बात करते हैं दक्षिणी दिल्ली की, तो बीजेपी के यहां पर रमेश बिधूड़ी और ब्रजेंद्र सिंह यहां पर जो दिल्ली के कैंडिडेट हैं, ये मुक्केबाजी के बड़े यहां पर दिग्गज हैं और अब ये अपना जौहर जो है वो यहाँ पर चुनावी मैदान में दिखाएंगे। वहीं यहाँ पर आम आदमी पार्टी की तरफ बात करें तो राघव चड्ढा, ये तीन बड़े कैंडिडेट जो हैं वो दक्षिणी दिल्ली से मैदान में उतरेंगे। अब कौन किस पर भारी है ये आपको आगे पता चल जाएगा। ब्रजेंद्र सिंह यहाँ पर कांग्रेस उम्मीदवार दक्षिणी दिल्ली से, आपको पता होगा इनका नाम। भाई पश्चिमी दिल्ली की बात करें तो बीजेपी की तरफ से यहाँ पर प्रवेश वर्मा, उनके सामने हुए कांग्रेस के एक वरिष्ठ नेता महाबल मिश्रा और आम आदमी पार्टी की तरफ से बलवीर सिंह यहाँ पर जाखड़, ये बड़े दिग्गज जो हैं चुनावी मैदान में पश्चिमी दिल्ली से यहाँ पर देखने को मिलेगा। इनका फैसला आम आदमी पार्टी हो या कांग्रेस पार्टी हो या बीजेपी पार्टी हो, इनका फैसला 12 मई को ईवीएम में कैद हो जाएगा। लेकिन उसके पहले जो ताजा सर्वे सामने आया है, बीजेपी लोकसभा चुनाव 2019 में और 2014 की तस्वीर आपको पता है, सात सीट 2014 में जीती थी और 2019 में ये कहानी फिर से दोहराने जा रही है। ये सर्वे कह रहा है लोकसभा चुनाव 2019 के लिए। भी आपको बता दें कि 12 मई को यहां पर वोटिंग है लोकसभा चुनाव 2019 के लिए, क्योंकि अब मैदान में कुछ नए चेहरे देखने को मिले हैं। हो सकता है कि इसमें जो बदलाव हो सकता है सात सीटों के लिए जो सर्वे दिखा रहा है, तो फाइनल तस्वीर 23 मई को देखने को मिलेगी।
लोकसभा चुनाव 2019 के लिए ताजा सर्वे आपके साथ मैंने शेयर किया है। फिर भी आपकी जो भी राय है कमेंट बॉक्स में दीजिए। दिल्ली की सात सीट किसके पक्ष में जा सकती हैं, कौन किस पर भारी है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए, क्योंकि आपकी राय काफी महत्वपूर्ण रहेगी। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ में बेल आइकन को दबाइए ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम मिलता रहे। वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलें। अगर दोस्तों आपने इस वीडियो को पूरा देखा है तो पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं।